Hello friends, welcome again. Types of drama में हम अभी तक ट्रेजेडी, कॉमेडी और ट्रेजी कॉमेडी को डिस्कस कर चुके हैं और आज हम बात करेंगे expressionist Drama के बारे में। Expressionist Drama क्या है और कौन सी बात इसे बाकी प्लेस से अलग करती है, आइए चलिए देखते हैं।
Expressionist drama was concerned not with the society but with man. इसका मतलब ये है कि जो expressionist Drama होता है वो सोसाइटी के बारे में नहीं है बल्कि किसी व्यक्ति के बारे में है। Its purpose was to present a deep subjective psychological analysis. और इसका जो है जो पर्पस है वो है डीप सब्जेक्टिव साइकोलॉजिकल एनालिसिस को प्रेजेंट करना, not so much of an individual as a type. और ये केवल किसी एक खास व्यक्ति के बारे में ये एनालिसिस नहीं होता है। And it dealt with the subconscious mind. तो देखिए सबकॉन्शियस माइंड का मतलब होता है अवचेतन मन। तो जैसा मैंने आपको बताया कि यहाँ पर क्या लिखा है कि जो expressionist Drama है इसका पर्पस काफ़ी डीप और सब्जेक्टिव साइकोलॉजिकल एनालिसिस करना है। और ये जो एनालिसिस है ये केवल किसी एक व्यक्ति का नहीं होता है, बल्कि इसमें भले एक व्यक्ति के बारे में बात होती है लेकिन ये पूरी सोसाइटी या हर एक व्यक्ति के बारे में है। एक व्यक्ति मतलब हर एक व्यक्ति। इन द एक्सप्रेशनिस्टिक ड्रामास, यानी कि ये जो expressionistic Drama है, the dialogue was cryptic and pattern. तो इसके जो डायलॉग होते हैं उनका एक खास पैटर्न होता है। And there was a combination of verse and prose. और ये डायलॉग जो हैं ये केवल वर्स या केवल प्रोज फॉर्म में नहीं होते हैं, बल्कि इनका कॉम्बिनेशन होता है वर्स और प्रोज फॉर्म का डायलॉग में। Expressionist Drama arose as a reaction against materialism और complacent bourgeois prosperity, rapid mechanization and urbanization, and the domination of the family within pre-World War One European society. तो देखिए आपको जो है expressionist Drama को समझने से के लिए सबसे जो ज़रूरी बात है कि पहले आप ये जानें कि ये आ कहाँ से रहा है, इसकी ओरिजिन क्या है और इसके पीछे का थॉट प्रोसेस क्या है। तो देखिए कि जो expressionist Drama है ये उभरा एक रिएक्शन के रूप में, किस चीज़ के अगेंस्ट? मटेरियलिज्म के अगेंस्ट। मटेरियलिज्म मतलब कि पूंजीवाद, जो बहुत पैसे का बड़ा महत्व होता है सोसाइटी में, तो मटेरियलिज्म के अगेंस्ट। और ये जो कॉम्प्लेसेंट बर्गोइस प्रॉस्पेरिटी है, यानी कि जो आ, कुछ लोग बहुत अमीर हैं कुछ लोग नहीं हैं, तो जो प्रॉस्पेरिटी यानी समृद्धि बढ़ती जा रही है सोसाइटी में। और रैपिड मैकेनाइजेशन, रैपिड मैकेनाइजेशन मतलब बहुत तेज़ी से जो इंडस्ट्रियलाइजेशन बढ़ रहा था, अर्बनाइजेशन बढ़ रहा था, यानी गांव खत्म होते जा रहे थे और गांव से लोग निकलकर शहरों में जा रहे थे नौकरी की, काम की और पैसों की तलाश में। तो इन सब के अगेंस्ट जो है एक रिएक्शन के रूप में Expressionist Drama की शुरुआत हुई थी। And the domination of the family, और हर, जैसा कि आपको यहाँ पर पहले भी बताया कि ये व्यक्ति के बारे में है, तो हर एक व्यक्ति पर, यानी कि यूरोप का ये जो टाइम था यूरोप की सोसाइटी में अब तो काफ़ी बदल चुका है, तो pre world war, pre pre world war one मतलब 1914 में जो है फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुई थी, तो उसके पहले के यूरोप में जो फैमिली का डोमिनेशन होता था व्यक्ति के ऊपर, इन सब चीज़ों के अगेंस्ट में जो है ये expressionist Drama जो है इन सब के अगेंस्ट में उभरा था एक रिएक्शन के रूप में। It was the dominant literary movement in Germany, और सबसे पहले इसकी शुरुआत हुई थी और कहाँ पर ये आगे बढ़ा था? जर्मनी में। ये जर्मनी का एक डोमिनेंट लिटरेरी मूवमेंट था during the immediately after world war one. World war one के ख़त्म होने के ठीक बाद ये जर्मनी का डोमिनेंट लिटरेरी मूवमेंट था। The most defining characteristic of expressionist drama were the emphasis on overcoming. देखो जो सबसे ख़ास जो इसकी डिफाइनिंग कैरेक्टरिस्टिक है expressionist Drama की, वो क्या है कि इसमें एम्फेसिस किया जाता है, यानी कि जोर दिया जाता है on uncovering intense emotion and the failure of societal systems that have been overlooked. कि इसमें क्या किया जाता है, इसमें अनकवर किया जाता है इंटेंस इमोशंस को, और ये जो सोसाइटल सिस्टम है यानी कि जो सामाजिक संरचना है, हमारी सामाजिक व्यवस्था है, वो उसके फेलियर को जो है इसमें दिखाया जाता था that have been overlook, जिसको आमतौर पर अनदेखा कर दिया जाता है। तो इसे जो है आवाज़ मिलती थी या ये प्रकट होता था कहाँ पर, expressionist Drama में। तो इसमें देखिए कुछ बातें ध्यान देने योग्य हैं। पहला कि ये वर्ल्ड वॉर वन के पहले की जो है जो यूरोपियन सोसाइटी थी उसके जो उसमें जो चीज़ें ज़्यादा प्रभावशाली थी, जैसे कि मटेरियलिज्म और मैकेनाइजेशन, अर्बनाइजेशन, इन सब के अगेंस्ट रिएक्शन के रूप में यह डेवलप हुआ था। दूसरी खास बात ये थी कि इसमें जो सोसाइटी का बहुत ज़्यादा दबाव होता था, सोसाइटी से भी बढ़ के फैमिली का जो बहुत ज़्यादा जो है प्रेशर होता था, डोमिनेशन होता था किसी भी व्यक्ति के ऊपर, उसके अगेंस्ट में expressionist Drama उभरा था। और जर्मनी में वर्ल्ड वॉर वन के बाद ये बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर था और इसमें बहुत ही इंटेंस इमोशन को अ-, अनकवर करता है, यानी सामने लाता है expressionist Drama. और जो हमारा सोसाइटल सिस्टम है जो कि फेल हो गया है, हमारा से मतलब उस ज़माने का यूरोपियन सोसाइटल सिस्टम जो कि फेल हो गया था, उसके बारे में ये है, जिसको कि आमतौर पर अनदेखा कर दिया जाता है कि सोसाइटी फेल हो गई है, इसके बारे में कोई बात नहीं करता था, लेकिन expressionist Drama में जो है ये सारी चीज़ें सामने आती थीं। Commonly expressionist theatre critic the government, तो आमतौर पर जो expressionist theatre था यानी कि जो expressionist Drama थे उसमें क्रिटिसाइज़ किया जाता था गवर्नमेंट को, बिग बिजनेस को, the military यानी कि मिलिट्री को, फैमिली स्ट्रक्चर को एंड सेक्सिज्म। तो ये सारी चीज़ें हैं जिन्हें कि expressionist play में क्रिटिसाइज़ किया जाता था।
Expressionism shifted emphasis from the text of pieces to the physical performance. तो देखिए एक बात और, जैसे कि आप अभी मूवी देखते हैं तो खाली जो उसकी स्टोरी होती है वही बहुत महत्वपूर्ण नहीं होती है, बल्कि जो उसका डायरेक्शन होता है, जो एक्टिंग होती है, वो भी बहुत महत्वपूर्ण होती है। तो ये शुरुआत कहाँ से हुई थी? ये एक्सप्रेशनिस्ट प्ले से ही ये चीज़ की शुरुआत हुई थी कि जो एक्सप्रेशनिज्म था इसने जो है एम्फेसिस को शिफ्ट किया, यानी जो फोकस था जिस चीज़ पर जोर दिया जाता था उसे शिफ्ट किया कहाँ से कहाँ, उसे शिफ्ट किया टेक्स्ट से, यानी जो लिखा हुआ है प्ले उससे इसको शिफ्ट करके फोकस को उन्होंने लाया फिजिकल परफॉर्मेंस पे, यानी कि एक्टिंग को ज़्यादा महत्वपूर्ण बनाया गया एक्सप्रेशनिज्म थिएटर में। And highlighted the director's role. तो और इस वजह से क्या हुआ कि पहले जो सबसे इंपॉर्टेंट पर्सन होता था ड्रामा में वो होता था प्ले राइट, कि जिसने जो है वो प्ले लिखा होता था। लेकिन जो है अब इन्होंने जो है हाईलाइट किया क्योंकि अब जो है, अ, फिजिकल परफॉर्मेंस पर ज़्यादा जोर दिया जाने लगा था, तो इसी वजह से, इसकी वजह से हाईलाइट हुआ डायरेक्टर का रोल। अब डायरेक्टर बहुत इंपॉर्टेंट पर्सन हो गया इन क्रिएटिंग अ व्हीकल, एक ऐसा साधन क्रिएट करने के लिए to deliver theirs and the playwright's thought, जो कि डिलीवर कर सके जो है डायरेक्टर का और प्ले राइट के विचारों को and feelings to the audience, तो उनके विचारों को और उनकी फीलिंग्स को ऑडियंस तक पहुंचा सके। तो कहने का मतलब ये है कि जो एक्सप्रेशनिज्म था उसने जो है जो फोकस है उसको शिफ्ट कर दिया प्ले राइट से डायरेक्टर की ओर, कि अब डायरेक्टर की बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती थी कि वो अपने प्ले के माध्यम से एक ऐसा व्हीकल क्रिएट करे, ऐसा माध्यम क्रिएट करे अपने प्ले के रूप में जो उसके और प्ले राइट के विचारों को और उनकी भावनाओं को ऑडियंस तक पहुंचाए। तो अब हम इसका एग्जाम्पल देख लेते हैं। The first full fledged expressionist play was Reinhard Johannes Sorge. इनका जो रेनहार्ड जोहान्स थे, इनका जो पहला प्ले था इसको माना जाता है पहला एक्सप्रेशनिस्ट प्ले और इसका नाम है the beggar, which was written in 1912, जिसे कि 1912 में लिखा गया था, बट not perform until 1917, लेकिन ये 1917 तक परफॉर्म नहीं किया जा सका, यानी कि उसको पहली बार 1917 में परफॉर्म किया गया था। तो।